उनहत्तर जो खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। मुंबई के ग्राउंड पर क्या इस मैच को मुंबई जीतेगा या सेरा सनराइजर्स हैदराबाद जीतेगा, इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ टीम बताएंगे और कौन सा प्लेयर है जो इस ग्राउंड पर अच्छे परफॉर्म अच्छे रिकॉर्ड है, कौन सा प्लेयर है जिसे ग्राउंड सूट नहीं करता है। देखिए, मुंबई की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो इस ग्राउंड पर कंसिस्टेंट रूप से परफॉर्म करता है और इस ग्राउंड पर अच्छे खासा स्कोर करता है। यहाँ पर देखा जाए इस ग्राउंड मुंबई की ग्राउंड पर ईशान किशन मुंबई की फेवर में ज़्यादा चलता है। जो टीम ज़्यादा जिस जगह पर रहता है उस जगह पर वहाँ का जीतने का चांस 99% रहता है। कल की मैच में देखे लेकिन पछाड़ देता है और जीतने का चांस भी कम हो जाता है। यहाँ पर बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। विकेट कीपर सेक्शन से ईशान किशन ईशान किशन इस टीम का अगेंस्ट हर बार प्रदर्शन करता है और इस ग्राउंड पर भी हेड टू हेड मुकाबला पर काफ़ी प्रदर्शन किया है। ग्राउंड का भी रिकॉर्ड अच्छे हैं, रिसेंट का फॉर्म भी काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है ईशान किशन के, इसलिए आपको विकेट कीपर सेक्शन से ईशान किशन को लेना बनता है। ये ओपनर बैट्समैन है। हरिकेन्स हरिकेन्स जो है चार नंबर में बैटिंग करने उतरेगा। ये सनराइजर्स हैदराबाद का टीम से बैटिंग करने का बल्लेबाज है, साथ ही साथ विकेट कीपर है। इन दोनों से आपको दो फायदा हो सकता है। अगर बल्लेबाजी से फ्लॉप्स हुआ है तो आपको बैटिंग से पॉइंट, विकेट कीपर से पॉइंट देगा। अगर विकेट कीपर से फ्लॉप्स हुआ है तो बैटिंग से पॉइंट देने का क्षमता रखता है, क्योंकि ये दोनों आपस में काफ़ी इस सीजन इस ipl में काफ़ी धमाल मचाया है, इसलिए ईशान किशन को अपने टीम में रखना है। अब इस पर के बाद दो ही विकेट कीपर रखना है। अब आ जाते हैं बैट्समैन सेक्शन में। बैट्समैन सेक्शन में इम्पॉर्टेंट बैट्समैन देखिए, यहाँ पर सूर्या कुमार यादव। सूर्या कुमार यादव इस ग्राउंड पर रिसेंट के फॉर्म में एक मैच खेले हैं, काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म किया है और इस ग्राउंड पर भी एक मैच खेले हैं, अर्धशतक से ऊपर लगाए हैं। सूर्या कुमार बल्लेबाज काफ़ी ज़बरदस्त है, खास ही खास ये चार नंबर में बैटिंग करने का मौका मिलेगा, इसे अपनी टीम में रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हाई स्कोर बनने के कारण इसे हो सकता है कभी मौका मिलेगा कभी नहीं मिलेगा। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी ना देना, अगर विकेट गिर गया तो इसे मौका मिलेगा। ऐसे तो टीम पिच रिपोर्ट के बात करें तो पिच रिपोर्ट यहाँ पर वायलेंस और बैटिंग दोनों दर्शा रहा है। इस कंडीशन में सूर्या कुमार यादव कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए पिक रहने वाला है। रोहित शर्मा इस टीम का अगेंस्ट कंसिस्टेंट रूप से परफॉर्म करता है और रोहित शर्मा भाई रोहित शर्मा होता है, कम ही बॉलों में अच्छा स्कोर अच्छा पॉइंट आपको दे सकता है। अब तिलक वर्मा के बात कर लेते हैं। तिलक वर्मा इस ग्राउंड पर हेड टू हेड रिकॉर्ड हमेशा प्रदर्शन करते हैं। सिलेक्शन परसेंट भी कम है, थोड़ा नीचे उतरेगा, इसलिए तिलक वर्मा को अभी मैं अपने टीम में बात नहीं करूंगा। अब आ जाता है अभिषेक शर्मा। अभिषेक शर्मा सनराइजर्स हैदराबाद का ओपनर बैट्समैन है, साथ ही साथ पार्ट टाइम बॉलिंग भी करता है। ये आज निश्चित रूप से दो ओवर करेगा, दो ओवर में कंसिस्टेंट रूप से इसे करने का अभिषेक शर्मा को मिलेगा। एक ओवर हंड्रेड परसेंट मिलता है। आज इस टीम मुंबई का अगेंस्ट दो ओवर करेगा, क्योंकि हेड टू हेड मुकाबला में दो विकेट मात्र चार रन ही देकर दिया है, इसलिए अभिषेक शर्मा ड्रीम प्लेयर में आने वाला है। अब अभिषेक शर्मा को लेने के बाद तीन बैट्समैन के बाद अब ऑलराउंडर सेक्शन में आइए। ऑलराउंडर सेक्शन में इम्पोर्टेंट ऑलराउंडर जो है वह है एम ग्रीन। एम ग्रीन एक मैच खेले हैं, अच्छे स्कोर किया है और नोट आउट रहा है। एक मैच खेले हैं, अच्छे स्कोर किया है और नोट आउट रहा है, इसलिए एम ग्रीन आपका टीम में रहना पड़ता है। अब जाता है मार्कर। एडम मार्का इस ग्राउंड पर हेड टू हेड रिकॉर्ड नहीं खेले हैं। एडम मार्कर इस ग्राउंड पर अच्छे प्रदर्शन नहीं किया है। एडम मार्कर को ग्राउंड सूट नहीं करता है, ग्राउंड सूट नहीं करता है तो उस प्लेयर को लेने में थोड़ा रिक्सी होता है। रिक्सी इसलिए होता है क्योंकि इस ग्राउंड को सूट नहीं करता है। बल्लेबाज की दृष्टि से आ, एडम मार्कर काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है, इसलिए आप अपने टीम में रख सकते हैं, अन्यथा आप ड्रॉप कर सकते हैं। Small league head to head league में रख सकते हैं, ग्रैंड लीग में इसे ड्रॉप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंट हाई है और ये जब सिलेक्शन परसेंट हाई होता है, चलने का उम्मीद कम होता है, तो ऐसा प्लेयर आपको लेने से कोई प्रॉफिट नहीं होने वाला है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बैट्समैन और बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में भाई इंपॉर्टेंट बॉलर जो है ये रहेगा जेफरसन, जो कि हर मैच में हर ग्राउंड पर विकेट निकालता है। अगले मैच में नहीं मिला है, लेकिन ये अच्छा बॉलर है और पेसर है। एप्लियन अब बॉलर को लेने के बाद आ जाता है इम्पोर्टेंट बॉलर कौन सा है, जो लाइनअप आने के बाद कभी देखिए लाइनअप आता है तो अच्छे अच्छे प्लेयर को ड्रॉप कर दिया जाता है। इम्पोर्टेंट प्लेयर जो है इमरान मलिक जैसे है, इमरान मलिक अच्छे खासा इम्पोर्टेंट प्लेयर है। पीयूष चावला आप अपने टीम में रख सकते हैं भुवनेश्वर कुमार। इसे तीन बॉलर हम रखे हैं। अब बात कर लेते हैं दो और बैट्समैन में रख सकते हैं या दो ऑलराउंडर रख सकते हैं। ऑलराउंडर में एम जैसन जो कि इस टीम का अगेंस्ट दो विकेट निकाल चुका है, सनराइजर्स हैदराबाद का प्लेयर है। इसे रखने के बाद एक और विकेट कीपर यह है जो इम्पोर्टेंट प्लेयर है टीम डेविड। टीम डेविड को अपने टीम में रख सकते हैं या तिलक वर्मा को मैं अपनी टीम में अभी फ़िलहाल के लिए रखे हैं, लेकिन विकेट गिरने का चांस कम है क्योंकि यही चार है बॉलर मिलकर इस टीम को मैच जीत लेगा। तो इसलिए आप नटराजन को रख सकते हैं या नटराजन को नहीं रखेगा तो एफ लोशन को सनराइजर्स हैदराबाद तरफ से रख सकते हैं। मैंने अभी दो ही बॉलर लिए हैं, इम्पोर्टेंट तिलक वर्मा के साथ अभी जा रहा हूं। अगर आप तिलक वर्मा के साथ नहीं जाएंगे, हरी ब्रोक के साथ या जियो प्लेसन किसी एक के साथ आप जा सकते हैं। अब ये लाइन ऑफ विनोद आती है, लाइन ऑफ चार प्लेयर वाले में रहेगा, आप इसे रख सकते हैं। मैं एक और ले लेता हूँ, एडम मार्कर को फ़िलहाल के लिए रख लेता हूँ क्योंकि ये small league head head toss होने के बाद एडम मार्कर को आप ड्रॉप कर सकते हैं। मैं भी ड्रॉप करने का चांस लूँगा, इससे अच्छा प्लेयर अगर नज़र आएगा तो उसे ले लूँगा। नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद कैप्टनसी और vice captaincy. Ishan Kishan captaincy के लिए इम्पोर्टेंट पिक रहने वाला है ईशान किशन, और वाइस कैप्टनसी के लिए इम्पोर्टेंट पिक रहने वाले हैं क्योंकि ये बैट्समैन है तो हरिकेन्स को वाइस कैप्टन, क्योंकि आज सर सनराइजर्स हैदराबाद को विकेट गिरने का चांस ज़्यादा है। सेव टीम करते हैं। सेव टीम करने के बाद मेरा टीम का परव्यू देखिए किस तरह से रहेगा। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा, देखिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।